महाराष्ट्र में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस को बड़ी मजबूती मिली है। ऐसा इसलिए क्योंकि पार्टी के पूर्व वरिष्ठ नेता और अल्पसंख्यक समुदाय में प्रभावशाली माने जाने वाले कमाल फारूकी 20 साल बाद कांग्रेस में एक बार फिर से शामिल हो गए हैं। कमाल फारूकी महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस अल्पसंख्यक कमेटी के पूर्व अध्यक्ष और All India Muslim Personal Law Board यानी एआईएम पीएलबी के सदस्य भी रह चुके हैं। उनके साथ उनके बेटे और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी के पूर्व प्रवक्ता उमर कमाल फारूकी की भी कांग्रेस में घर वापसी हुई है। वहीं कमाल फारूकी की महाराष्ट्र में मुस्लिम समुदाय में काफ़ी धाक है और अब कहा जा रहा है कि फिर से कांग्रेस में उनकी वापसी पार्टी को काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ़ायदा पहुँचा सकती है। इसके साथ ही अगर आपको कमाल फारूकी के बारे में बताएँ तो कमाल फारूकी महाराष्ट्र के मराठवाड़ा क्षेत्र के वरिष्ठ और दिग्गज नेता हैं। कमाल फारूकी ने 20 साल पहले यानी 2004 में कांग्रेस छोड़ दी थी और 2004 में हुए चुनाव में बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर उन्होंने चुनाव लड़ा था। लेकिन फिर उसके बाद उन्होंने बसपा का साथ भी छोड़ दिया और शरद पवार की राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी में शामिल हो गए थे। उनके साथ उनके बेटे उमर कमाल फारूकी ने भी एनसीपी में अपना काफ़ी नाम बनाया और उन्होंने एनसीपी के राज प्रवक्ता होने के साथ पार्टी की छात्र शाखा के उपाध्यक्ष के रूप में काम किया है। मैं अब 20 साल बाद कांग्रेस में वापसी के बाद उन्होंने बयान दिया। इस मौके पर कमाल फारूकी ने कहा कि बीजेपी और उनके जैसे दलों की सांप्रदायिक घृणास्पद विचारधारा को हराने के लिए मैंने कांग्रेस में वापसी करने का फैसला किया है। मौजूदा माहौल में कांग्रेस ही एकमात्र ऐसी पार्टी है जो वास्तव में हमारे देश की सच्ची भावना का नेतृत्व कर रही है और उन्हें पुनर्स्थापित कर सकती है। मैं इसके साथ ही कमाल फारूकी की इस टिप्पणी को सीधे तौर पर भाजपा की नीतियों और विचारधाराओं पर हमला माना जाने लगा है। साथ ही कांग्रेस में उनकी वापसी एआईएमआईएम की नींदें उड़ा सकती है। वो इसलिए क्योंकि महाराष्ट्र में मुस्लिम आबादी लगभग ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत है और इस समुदाय का समर्थन कांग्रेस के लिए हमेशा से महत्वपूर्ण रहा है। फारूकी जैसे वरिष्ठ नेता की वापसी से कांग्रेस को उम्मीद है कि इससे मुस्लिम मतदाताओं को फिर से पार्टी के पक्ष में लाया जा सकेगा। इसके साथ ही राजनीतिक एक्सपर्ट्स का मानना है कि हाल के समय में असदुद्दीन ओवैसी के एआईएमआईएम ने महाराष्ट्र के कई हिस्सों में अपनी पैठ बनाई, खासकर औरंगाबाद और आसपास के जिलों में जो पहले कांग्रेस के मजबूत गणमान्य माने जाते थे। एआईएमआईएम ने मुस्लिम वोट बैंक को अपने पक्ष में खींचा है, जिससे कांग्रेस को काफ़ी नुकसान हुआ है। वहीं कमाल फारूकी की वापसी से कांग्रेस को इन क्षेत्रों में अपनी खोई हुई जमीन वापस पाने की उम्मीद है। फारूकी की राजनीतिक पकड़ और उनके अल्पसंख्यक समुदाय में सम्मानित छवि कांग्रेस को मुस्लिम मतदाताओं के बीच फिर से विश्वास पैदा कर सकती है। हालाँकि फारूकी की वापसी से कांग्रेस को बड़ा समर्थन मिल सकता है, लेकिन एआईएमआईएम और अन्य क्षेत्रीय पार्टियों से मुकाबला आसान नहीं होगा। कांग्रेस के सामने चुनौती ये होगी कि वो मुस्लिम मतदाताओं को यकीन दिलाए कि वो ही उनके असली प्रतिनिधि हैं और एआईएमआईएम जैसी पार्टी केवल विभाजनकारी राजनीति कर रही है। ऐसे में आगे आने वाले दिनों में क्या होता है और महाराष्ट्र में होने वाले चुनाव में कांग्रेस कैसी पार्टियों को चोट पहुंचाती है, ये देखने वाली बात होगी। नमस्कार, मैं रिंकी बाजपेयी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें।
पढ़ते रहिए fight against criminal daily newspaper.